आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोविड-19 के चलते विश्वदायक स्मारक ताजमहल चार महीने से अधिक समय तक बंद रहा। इसके चलते पर्यटन, होटल और हेंडीक्राफ्ट व्यवसाय को खासा नुकसान हुआ है। हेंडीक्राफ्ट और मार्बल व्यवसाय से जुड़े सचिन ओबराय का कहना था कि इस मंदी से व्यवसायियों को उबरने में दो साल से अधिक समय लगेगा।
और अभी अगर ये दुकानें खोलते हैं दुकानदार तो भी नुकसान है। बिजली का बिल उनको देना ही देना है, स्टाफ की सैलरी देनी देनी है, ये सब चीज़ें देनी है, क्योंकि फ़्लाइट नहीं चालू होगा कोई आएगा नहीं। ताजमहल खुल गया है लेकिन दुकान 90 परसेंट ट्रेड में लोगों ने दुकान नहीं खोली है। वो यही कारण है क्योंकि उनका टैक्स, बिजली का बिल, पानी का बिल, ये खर्चे तो सारे बरकरार है। सरकार ने इसमें तो कोई छूट नहीं दी। सैलरी चाहे बेशक कम हो गई है लेकिन वो भी कब तक करेंगे सैलरी भी, क्योंकि जहाँ 40-40, 50-50 आदमियों का स्टाफ होता था, आज दुकान खोलने के लिए पाँच आदमियों का स्टाफ आता है, तब भी दुकानदारी नहीं है। चार दिन मैं आज भी अखबार में पढ़ रहा था, देखने को मिला, दुकानें खोली लोगों ने लेकिन रोज़गार नहीं है, क्योंकि कि कौन आएगा मुसाफिर इस गर्मी में? कोई कुछ तो फैसिलिटीज़ दी जाए। चलो मैं कहता हूँ ताजमहल फ्री कर दे, ऐतिहासिक इमारतें फ्री कर दे, कम से कम अवेयरनेस जाएगी, लोगों को पता चलेगा। कुछ तो टूरिज़्म के लिए करे, क्योंकि टूरिज़्म के लिए सरकार कुछ नहीं कर रही है, बिल्कुल बिल्कुल भी कुछ नहीं कर रही है, जिसकी वजह से आज टूरिज़्म इंडस्ट्री पूरी चौपट है। और एक बात और बताओ, ये तो नुकसान हुआ ही हुआ, लॉकडाउन जब लगा दुकान के अंदर कई दुकानों की तो सत्तर परसेंट दीमक ने एक चोट खा मारी। आज मैं अपनी ही दुकान के बारे में बताता हूँ, मेरे मिलने वालों की दुकान है, वहाँ चूहों ने कपड़े से नुकसान कर दिया, और तो और जूतों जूते चटक गए, जो लेदर का सामान भरा हुआ था, लेदर वालों की दुकान वालों से पूछो जाके, वो सब चटक चुका है माल, क्योंकि छः सात महीने तो लॉकडाउन ही लग गए, और वैलिडिटी होती है तीन चार महीने की, अगर हवा ना मिले जूते को तो।